हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपका रसोई के चमतकार चैनल में तो आएए बनाते हैं बनाना पोटेटो बॉल्स खाने में स्वादिश्ट बिना घी ओयल के एकदम लाइट और जबरदस्थ पॉष्टिक इनको बनाना बिल्कुल ही आसान जल्दी से देख लेते हैं इन बॉल्स को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें चाहिए उबले कच्छे के ले उबले हुए आलू बारी कटी गाजर और पालक और हमें चाहिए दर्दरी कूटी मुंफली बाइंडिंग के लिए दो चम्मच सामक के चावल का आटा मसालों में मुझे चाहिए बहुत ही सिंपल प्रोजाना घर में यूज होने वाले मसाले जैसे सेंदा नमक, भूना जीरा, चाट मसाला, पुदीना धनिया, सुखा कर पीसा हुआ और काली मिर्च मेरी इस रेसिपी का पहला स्टेप है उबले हुए केलों और आलूों को मैश करना ये इस बॉल में मैंने आलू और केलों को ग्रेट करके मैश कर लिया है और सभी इंग्रेडियंट्स को एके करके बॉल में डाल लेते हैं एक चमच के करीब भी मिक्सर को मुलाइम करने के लिए डाल दिया है अब मिक्स करना शुरू करते हैं हाथ से अच्छी तरह से मिला लेते हैं आटे की तरह गूंथ लेते हैं बिल्कुल जुड़ने तक गूंथ नहीं देखिए बड़िया गुथ गया है अब बॉल्स बना लेते हैं थोड़ा मिक्सचर एक हाथ में लेकर दूसरे हाथ में पलटकर गोल-गोल बॉल्स बना लेते हैं अभी हम बारा ही बॉल्स बनाते हैं यह बारा बॉल्स बन गई हैं बाकी का मिक्सर हम साइड में रख लेते हैं बाद में बाकी बॉल्स बनाते हैं बनाएंगे अब बॉल्स पकाने के लिए पैन को गरम कर लेते हैं और चम्मच से एक एक बून सभी पॉर्शन में डालकर ब्रश से ग्रीजिंग कर लेते हैं सभी पॉर्शन में एक एक बॉल्स रख देंगे ये कलर्फुल बॉल्स कितने सुन्दर लग रही हैं अब ढग कर इन्हें पकने देते हैं अब हम पलट कर देख लेते हैं बढ़िया पक गई हैं एक एक करके पलटते जाते हैं अरे ये तो पलटी ही नहीं जा रही दूसरी स्टिक की हैल्प से पलट लेती हैं धीरे धीरे सब बॉल्स को पलट लेते हैं और ढग देते हैं दूसरी साइड से पकने देते हैं फिर से ढकन हटा के चेक करते हैं अभी साइड कुछ कच्छी लग रही हैं अब साइड से पकने के लिए ढग कर छोड़ देते हैं आईए फिर से देखने अभी साइड से पलट पलट कर पकने देते हैं अब घुमा घुमा कर पका लेते हैं बिना ढग के यह हमारी पोटेटो बनाना बॉल्स करारी से सिक कर तयार हो गई हैं प्लेट में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म सर्विंग प्लेट में निकाल कर पुदीना चटने के साथ सर्व करते हैं देखने में सुन्दर और खाने में बहुत ही स्वाथ आपको हमारी बनाना पोटेटो बॉल्स कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है मिलते हैं नई वीडियो में एक नई रैसीपी के साथ बाई, गॉड ब्लेस यू